इस वीडियो में हम देखेंगे जो पीठासीन अधिकारी द्वारा प्रपत्र भरे जाने हैं, मतपत्र लेखा, pithasin ki diary, घोषणाएँ, निविदा, अभ्याक्षेपित, P S zero five, mock poll certificate, agent की नियुक्ति और बहुत सारे प्रपत्र हैं, उनको कैसे भरना है। अगर लिफाफे के रंग अलग हैं तो आपको कौन सा लिफाफा किसमें रखना है और कैसे कार्य करना है। ये आपको इस तरीके से एक बुकलेट मिलेगी, आपका जनपद लिखा होगा, विधानसभा सामान्य निर्वाचन 2022, पीठासीन अधिकारी द्वारा मतदान के दिन प्रयोग किए जाने वाले प्रपत्र, जिस प्रपत्र की आवश्यकता हो उसे इसमें से निकाल कर प्रयोग करें। कृपया सावधानी से प्रपत्र निकालें वह फटे नहीं। हस्ताक्षर के नीचे पूरा नाम पदनाम अवश्य लिखें। जिस कागज़ में कुछ नहीं भरना है उसमें लागू नहीं है लिखें। इस टाइप से उसकी चेकलिस्ट होगी, ये सारी चीज़ें उसमें अवेलेबल होंगी। पीठासीन का चेक मेमो, क्षेत्र इत्यादि बताने के लिए विविध सूचनाएं, ये सारे आपके पास में अवेलेबल होंगे। इसमें इसकी मात्रा लिखी हुई है, तो आपको जितने भी यूज करने हैं, जो भी आपको यूज होगा इसमें से सही से फाड़ के आपको यूज करना है, फटने नहीं चाहिए। और सभी जगह आपको साइन के साथ में अपना नाम और पद जरूर लिखना है। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं अनुलग्नक चार, प्रारूप एम ट्वेंटी वन, मतदान के पश्चात निर्वाचन रिकॉर्ड एवं सामग्रियों की वापसी की रसीद डुप्लीकेट में तैयार करें। ये दो प्रतियों में आपको तैयार करनी है। निर्वाचन क्षेत्र की संख्या व नाम, विधानसभा क्षेत्र का क्रमांक, तो विधानसभा क्षेत्र का क्रमांक इसमें 79 सादाबाद है, इसका हम आगे भी जिक्र करेंगे। और हमें जो वोटर लिस्ट दी है उसमें ये सारी चीज़ें लिखी होंगी कि कौन सा आपका विधानसभा क्षेत्र है, और आपके जो लेटर है तीसरा उसमें भी लिखा होगा। मतदान केंद्र क्रमांक 264 प्राथमिक पाठशाला वेदई कमरा नंबर 01 के पीठासीन अधिकारी के द्वारा उपयोग पश्चात सौंपे गए मतदान मशीन, मशीनों, मोहरबंद लिफाफे तथा अन्य सामग्रियों को दिखाने वाली विशिष्टियों का वक्तव्य, ये बहुत ज़रूरी है आपके पास में होना। इलेक्ट्रॉनिक मतदान मशीन, मशीनें, मोहरबंद इलेक्ट्रॉनिक मतदान मशीन, मशीनें कितनी हैं उसकी संख्या, अनुपयुक्त इलेक्ट्रॉनिक मशीनें कोई भी नहीं है तो उसकी संख्या डैश कर देंगे। पेपर सील के लेखा वाले लिफाफे संख्या जीरो एक, पीठासीन अधिकारी के घोषणा पत्र का लिफाफा एक, पीठासीन अधिकारी की डायरी का लिफाफा एक, मतदान कर्मचारियों को टीए का अकाउंटेंस रोल जीरो वन, अगर है तो ठीक है, नहीं तो ज़्यादातर ये सेक्टर मजिस्ट्रेट के पास में होता है। पैकेट एक, सामुदायिक लिफाफे, निर्वाचक नामावली की चिन्हित प्रति का मोहरबंद लिफाफा। देखिए पैकेट वन टू थ्री और फोर में क्या क्या रखना है वो हम देखते हैं। और ये यहाँ पे प्राप्तकर्ता, प्राप्त करने वाले अधिकारी का नाम एवं हस्ताक्षर यहाँ पे होगा और सौंपा गया ये आपके पीठासीन अधिकारी के हस्ताक्षर और पद लिखना है आपको, और नाम लिखना है, मतदान केंद्र का क्रमांक लिखना है।
ये पैकेट्स होंगे, ये लिफाफे होंगे। प्रथम पैकेट में हरे रंग के लिफाफे होंगे, द्वितीय पैकेट में पीले रंग के लिफाफे होंगे, तृतीय पैकेट में भूरे रंग के लिफाफे होंगे, चतुर्थ पैकेट में नीले रंग के लिफाफे होंगे। अलग पैकेट होगा सफ़ेद रंग का, दूसरा अलग पैकेट सफ़ेद रंग का, तीसरा अलग पैकेट सफ़ेद रंग का, चौथा अलग पैकेट सफ़ेद रंग का। इस टाइप से होंगे। तो आपको सभी लिफाफों पे ये सारी चीज़ें लिखी हुई होंगी, तो आपको एक दिन पहले ये सारा काम कर लेना है। जो चीज़ उसमें ऊपर नहीं लिखी जा सकती उसको छोड़ देना है। विधानसभा, लोकसभा, लोकसभा को काट देंगे, विधानसभा के लिए निर्वाचन है, निर्वाचन 202 लिखा होगा, उसके आगे दो और लिख देंगे, 2022 हो गया। जनपद का नाम लिखेंगे, विधानसभा, लोकसभा को काट देंगे, निर्वाचन क्षेत्र की संख्या व नाम लिखेंगे, जो भी आपका जिस भी तहसील या जिस भी निर्वाचन क्षेत्र में हो रहा है, 79 सादाबाद जो उसमें लिखा होगा आपके पास में, मतदेय स्थल की क्रम संख्या तथा नाम, ये भी लिख देंगे आप वोटर लिस्ट में से देख के। मतदेय स्थल का स्थान, तो स्थान लिख दिया यहाँ पे। पीठासीन अधिकारी का नाम एवं पदनाम लिखेंगे, पीठासीन अधिकारी के हस्ताक्षर और मतदान का दिनांक। मतदान का दिनांक आपको पहले ही लिख लेना है, एक दिन पहले ही। मान लीजिए आपके यहाँ बीस तारीख को इलेक्शन है तो बीस तारीख को ही लिख लेंगे, भले ही आप उन्नीस तारीख को लिख रहे हो। लिफाफे हैं ये। निर्वाचक नामावली की चिन्हित प्रति जिस पर पी वन ने मार्क किया है वो इसमें रखी जाएगी। उसके बाद में जो सत्रह ए है, मतदाता रजिस्टर है, जिसमें पी टू ने कार्य किया है, वो लिफाफा नंबर दो में रखा जाएगा। मतदाता पर्चियों के सील्ड कवर हेतु, मतदाता पर्ची कौन सी जो यूज हो गई है मतदाता पर्ची जो पी थ्री ने ली है तब उसको वोट डालने दिया था, तो वो पी थ्री वाली पर्ची इसमें रखी जाएँगी। तो एक में पी वन का, एक में पी टू का, एक पी थ्री का, तीन लिफाफे हो गए। उसके बाद में अप्रयुक्त निविदत मतपत्रों के सील्ड कवर हेतु जो बैलेट पेपर मिले होंगे जो आपके यूज हो गए वो अलग रखे जाएँगे, जो यूज नहीं हुए वो ब्लैंक वाले वो इसमें रखे जाएँगे। पांचवा, प्रयुक्त निविदत मतपत्रों एवं प्रारूप सत्रह खा की सूची के सील्ड कवर हेतु, तो सत्रह खा की सूची, निविदत मतपत्रों की सूची और निविदत मतपत्र जो आपने यूज किए हैं वो इसमें रखे जाएँगे। ये आपके पांच पैकेट हो गए, ये सांविधिक लिफाफा आपका कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद में असांविधिक लिफाफा आपका येलो कलर का होगा, इसमें आप निर्वाचक नामावली की अन्य प्रतियां, जो दो प्रतियां और मिली होंगी आपको, वो इसमें रखना है आपको। पी वन वाली प्रति तो पहले ही रख देनी है ग्रीन कलर वाले में, दो प्रतियां जो बची हैं वो इसमें रखी जाएंगी। मतदान अभिकर्ताओं के नियुक्ति पत्र, जो सुबह ने आपने नियुक्ति पत्र जारी किए होंगे तो आपने फॉर्म भरवाया होगा, वो फॉर्म आपको प्रारूप टेन इसमें भरना है। निर्वाचन कर्तव्य प्रमाण पत्र प्रारूप बारह ख, तो बारह ख आपको निर्वाचन कर्तव्य प्रमाण पत्र इसमें रखने। चैलेंज्ड मतों की सूची प्रारूप चौदह के सील्ड कवर हेतु, अगर नहीं है तो ऊपर नील लिख दीजिए।
अंधे एवं अशक्त मतदाताओं की सूची प्रारूप चौदह का में तथा उनके साथियों की घोषणाओं के कवर हेतु, तो इसमें रखेंगे आप। ऐसे मतदाताओं की सूची जिनके द्वारा आयु के संबंध में घोषणा की गई हो, अनुलग्नक ग्यारह के कवर हेतु। चैलेंज मतों की रसीद बुक और नकद जमा की गई धनराशि के कवर हेतु। अप्रयुक्त एवं क्षतिग्रस्त जो आपने यूज नहीं की है उनके पेपर सील रखेंगे इसमें। अप्रयुक्त मतदाता पर्चियों के कवर हेतु, मान लीजिए आपके पास में 1200 वोटर थे, 1200 वोटर की आपको पर्ची मिली और आपके यहाँ 800 वोट पड़े, तो जो 400 बची हैं ब्लैंक उनको इसमें रखेंगे। क्षतिग्रस्त स्पेशल टैग कोई है तो अप्रयुक्त एवं क्षतिग्रस्त आउटर स्ट्रिप सील के कवर हेतु, तृतीय पैकेट के समस्त लिफाफों के कवर, पीठासीन अधिकारी की हस्त पुस्तिका के कवर हेतु, पीठासीन अधिकारी की जो हस्त पुस्तिका होगी उसको रखेंगे इसमें। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की एक मैनुअल होगा उसको इसमें रखेंगे। अमिट स्याही की सीसी स्टैम्प पैड के कवर हेतु, पीठासीन अधिकारी की ब्रास सील के कवर हेतु, वैसे मोस्ट प्रॉब्ली वो हाथ में ही लेते हैं, ब्रास सील इसमें आपको नहीं रखनी है, हाथ में ही रखनी है आपको। निवेदित मतपत्र को चिन्हित करने के लिए प्रयुक्त arrow cross mark rubber stamp के कवर हेतु, अमिट स्याही की सीसी के रखरखाव हेतु, अन्य विविध सामग्री के कवर हेतु। यहाँ पे आपके जो अलग पैकेट हैं ये भी खुले रखने हैं आपको, सिर्फ आपको पहला पैकेट बंद करना है, इसके अलावा सारे पैकेट खुले रखने हैं। रिकॉर्ड किए गए मतों के लेखा प्रारूप सत्रह गा में एवं पेपर सील लेखा के कवर हेतु लिफाफा। पीठासीन अधिकारी द्वारा मतदान से पूर्व, मतदान के दौरान तथा मतदान के पश्चात की गई घोषणाओं के कवर हेतु लिफाफा। पीठासीन अधिकारी की डायरी के कवर हेतु लिफाफा। PS05 एवं पीठासीन अधिकारी के लिए चेक मेमो के कवर हेतु लिफाफा। विजिट सीट का कवर। देखिए आपका ये हो गए सारे लिफाफे। अब हम देखते हैं, देखिए यहाँ पे आप ये देख लेंगे कि हमने विधानसभा क्षेत्र की संख्या 79 सादाबाद है इसमें और लोकसभा क्षेत्र की संख्या 16 हाथरस है। भाग संख्या 264 है। मतदान स्थल की संख्या व नाम 264 प्राथमिक पाठशाला बेदई कमरा नंबर वन है और मतदान स्थल का नाम प्राथमिक पाठशाला बेदई है। और इसमें टोटल जो वोटर हैं वो 759 है, 399 पुरुष और 350 महिलाएं। ये जब कोई पुरुष आएगा पी वन के पास में तो आपको ऐसे रेड तिरछी रेखा खींचनी है, जैसे ये सईमुद्दीन पुरुष हैं। और जब कोई महिला आएंगी, जैसे ये मीना आई है, तो इस पे जो इनका सीरियल क्रमांक है 349, इसको गोला भी करना है और आपको ऐसे मार्क करना है। ये पी वन इस तरीके से आपकी प्रति को ऐसे चिन्हित करेंगे। बाहर आपको लगानी है विधानसभा क्षेत्र सामान्य निर्वाचन 2022 अपने बूथ के बाहर, जो वोटर्स को क्लियर दिखे। विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र की संख्या व नाम लिख देंगे, मतदेय स्थल की संख्या तथा नाम, और यहाँ पे कौन सा सम्मिलित ग्राम है, जैसे बेदई अंश जीरो वन है इसमें। अगर कोई ऐसा दूसरा काम आता है नगला सीस या अंधपुरा, इस टाइप के काम होते हैं तो वो भी यहाँ पे लिखे जाते हैं। एक से ज़्यादा हो सकते हैं या एक हो सकता है। ते हैं प्रारूप चौदह अभ्याक्षेपित चैलेंज मतों की सूची। यहाँ पे सबसे पहले निर्वाचन क्षेत्र सोलह हाथरस, 79 सादाबाद के लिए निर्वाचन, यहाँ पे मतदान के स्थान का नाम, समूह निर्वाचन क्षेत्र में मतदान केंद्र का संख्यांक और नाम लिखेंगे। जब बहुत सारे मतदान स्थल हैं वहाँ पे मतदान केंद्र हैं, one two three four five हैं, तो वहाँ पे आप इस टाइप से लिखेंगे। यहाँ पे लिख देंगे आप 264 प्राथमिक पाठशाला वेदई कमरा नंबर वन। अब देखिए कैसे प्रविष्टि भरनी है आपको। निर्वाचक का नाम, हमने ये माना है कि यहाँ पे दो चैलेंज हुए हैं, एक स्वीकार किया गया है और एक अस्वीकार किया गया है। निर्वाचक का नाम अभय, नामावली के भाग का क्रम संख्यांक, तो क्रम संख्यांक 264 है तो दोनों में 264 आ जाएगा। दूसरे ये रामसनेही है, उस भाग में निर्वाचक के नाम का क्रम संख्यांक 48 है, उनका क्रम संख्यांक, और ये 172 है। जिस व्यक्ति के खिलाफ अभ्याक्षेप किया गया है उस पर व्यक्ति के हस्ताक्षर या अंगूठे का निशान, तो उन्होंने ये साइन किए हैं, अब अभय पे किया है तो ये अभय और रामसनेही ने साइन किए। जिस व्यक्ति के खिलाफ अभ्यास जिस व्यक्ति के खिलाफ अभ्याक्षेप किया गया है उस व्यक्ति का पता, तो यहाँ पे पता लिख देंगे। यदि कोई पहचानने वाला हो तो उसका नाम, जो पहचानने वाले हैं उनका नाम लिखा है यहाँ पे। अभ्याक्षेपकर्ता का नाम, जिसने अभ्याक्षेप किया, जिसने चैलेंज किया है, एजेंट्स होते हैं यूजली, तो उनके एजेंट्स के नाम है यहाँ पे। पीठासीन अवे पीठासीन ऑफिसर का आदेश, यहाँ पे दावा गलत पाया गया है, जब दावा गलत पाया गया है तो इनसे दो रुपये जब्त कर लिए जाएंगे और यहाँ पे जिसने अभ्याक्षेप करता जो भी है उसका हस्ताक्षर होगा। यहाँ पे दावा सही पाया गया और सीपीएफ को सौंप दिया गया, यहाँ पे भी साइन करवा लेंगे। तारीख बीस दो दो हज़ार बाईस और यहाँ पे पीठासीन अधिकारी के हस्ताक्षर, नाम और पद। उसमें पीठासीन की दो डायरी मिलेंगी आपको, एक तो सत्ताईस पॉइंट वाली डायरी मिलेगी, उसमें आपको क्या लिखना है। एक खाली डायरी मिलेगी जिसमें इस टाइप से लिखा होगा विधानसभा सामान्य निर्वाचन 2022 pithasin ki diary. अगर ऐसा नहीं लिखा है तो आपको एक ब्लैंक पेज मिलेंगे दो, उनको दो पेज को आपको मोड़ के और इस टाइप से लिख लेना है। उसमें क्या लिखना है आपको, सबसे पहले हम ब्लैंक वाली से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप संसदीय क्षेत्र, ये वोटर लिस्ट में लिखा होगा और आपको जो लेटर मिलेगा उसमें भी दिख जाएगा आपको। संसदीय क्षेत्र 16 हाथरस, ये कंडीशन है। विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र लिख दिया मैंने, 79 सादाबाद, इसके अंदर होगा। मतदान की तारीख, जो भी तारीख हो, चौदह बीस या जो भी आ गया है। मतदान स्थल की संख्या एवं नाम वो लिख देंगे। पीठासीन अधिकारी का नाम व पद, मोबाइल नंबर और पार्टी संख्या। इसके बाद में सबसे पहले आपको क्या लिखना है, सबसे पहले देखिए आपको साढ़े पाँच बजे से मॉकपोल कराना है। पहले ये समय छः बजे से था। छः बजे के बाद में अगर कोई मतदान अभिकर्ता पोलिंग एजेंट्स नहीं आते थे तो हम पंद्रह मिनट के बाद में पोलिंग पार्टी और जो भी वहाँ पे उपलब्ध होते थे सिक्योरिटी वाले, उनके सामने और वीडियो बनाते हुए स्टार्ट कराते थे। अब आपको क्या करना है, साढ़े पाँच बजे का समय कर दिया है तो आपको फाइव फोर्टी फाइव पे मैक्सिमम स्टार्ट करा देना है। तो हमने ये लिखा है, आज दिनांक इसको विधानसभा क्षेत्र में मतदान केंद्र पर पाँच बज के चालीस मिनट पे पाँच मतदान अभिकर्ताओं तथा पोलिंग पार्टी की उपस्थिति में मॉक पोल की प्रक्रिया को आरंभ किया गया। मॉक पोल से पहले टोटल का बटन दबाकर पड़े हुए मत शून्य दिखाए गए। सबसे पहले आपको मॉक पोल से पहले टोटल दिखाना है मशीन में। मॉक पोल से पहले आपको टोटल का बटन दबाकर उनको दिखा देना है कि पड़े हुए मत शून्य हैं। अगर पड़े हुए मत शून्य नहीं है, ऐसे वैसे कंडीशन होगी नहीं, अगर नहीं है पड़े हुए मत शून्य तो आपको C R C close result और क्लियर का बटन दबाना है। उसके बाद में टोटल दिखाएंगे तो वो शून्य हो जाएंगे। मॉक पोल में आठ प्रत्याशियों, सात प्रत्याशी हैं, उसमें एक नोटा है, ये कंडीशन है, को कुल पचास वोट डाले गए सभी अट्ठावन पर्चियों। देखिए पचास वोट डाले हैं तो आठ पर्ची एक्स्ट्रा निकलेंगी, सेवन पे not to be counted लिखा होगा, वो टेस्ट पर्चियाँ होती हैं जो मशीन के टेस्ट करती हैं BU, CU और VVPAT की कनेक्शंस को, और एक पे ब्लैंक होती है, तो आठ पर्चियाँ वो एक्स्ट्रा निकलेंगी तो उनको साइड कर देना है। और आपको पचास, जैसे भी आपने पचास वोट डाले थे, जिन जिन प्रत्याशियों को जितने डाले थे वो काउंट करवा के आप उनको दिखा देंगे कि ये मशीन हमारी प्रॉपर काम कर रही है। मतों के अनुसार क्लोज करना है आपको, रिजल्ट करना है। रिजल्ट दिखाने के बाद में संख्या का मिलान किया और सही पाया गया। सभी एजेंट के संतुष्ट होने पर मॉक पोल की प्रक्रिया में क्लियर बटन दबा दिया हमने। उसके बाद में CU व VVPAT की सीलिंग प्रक्रिया की गई तथा सभी सील के क्रमांक एजेंट्स को नोट करवाए गए तथा मॉक पोल सर्टिफिकेट भरा व साइन कराए तथा पर्ची को भी साइन करा के सफ़ेद बॉक्स में सील कर दिया और उस पर पिंक पेपर सील लगा दी। सात बजे मतदान की प्रक्रिया प्रारंभ की गई। पहले मतदाता को टोटल का बटन दबाकर पड़े मतों की संख्या शून्य दिखाई गई तथा हस्ताक्षर 17A पर करवाए गए। पहले मतदाता से कराने हैं, कैसे कराने हैं, कहाँ पे कराने हैं, ये मैंने आपको जो 17A का वीडियो है उसमें बताया हुआ है, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो। मतदान केंद्र पर कुल मतदाता जो हमें वोटर लिस्ट में मिले थे, पुरुष लिख लिया हमने, महिला और अन्य, कुल 759 हो गए। सात से नौ तक कुल डाले मत, यहाँ पे हम दो दो घंटे पे लिखते चलेंगे और जितने टोटल हमारे वोटर मिले हैं उससे डिवाइड करके हम परसेंटेज निकालते रहेंगे।
सात से नौ में पचास मत पड़े हैं, नौ से ग्यारह में सौ मत पड़े हैं, ग्यारह से एक में अठहत्तर मत पड़े हैं, एक से तीन में एक सौ तैंतीस मत पड़े हैं, तीन से पाँच में अस्सी मत पड़े हैं और पाँच से मतदान समाप्ति तक, वैसे पाँच से छः का समय है, अगर छः बजे कुछ वोटर्स ऐसे होते हैं जो लाइन लगाए होते हैं तो उनमें से लास्ट से स्टार्ट करते हुए एक नंबर की पर्ची आपको पहले वाले मतदाता को सबसे बड़े क्रम की पर्ची मिलेगी और वहाँ से स्टार्ट करेंगे और जब लास्ट में वन नंबर का मतदाता आ जाएगा तो पी वन पीठासीन को बताएँगे कि सारे मतदाता अब वोट डाल चुके हैं। उसके बाद में आपको मतदान समाप्ति की घोषणा करनी है। छः बजे आठ लोग लाइन में लगे थे, उन्हें पर्ची दी गई। साढ़े छः बजे अंतिम मतदाता ने वोट डाला। सभी अभिकर्ताओं को बुलाकर टोटल का बटन दबाकर कुल पड़े मत 600 दिखाए। बस सभी मशीन को एड्रेस टैग की मदद से सील किया। देखिए वहाँ पे सिर्फ टोटल का बटन दबाना है और तो आपकी पहले से ही सील होंगी, तो आप रिजल्ट क्लियर कुछ नहीं करना है। जो रिजल्ट और क्लियर होगा वो जब मतपत्रों की काउंटिंग होगी तब वो यूज होगा। कुल मतदान पुरुष हमारे 325, महिला 275। इनका कहाँ से मिलान करेंगे आप? जो 17A है और P1 के पास में चिन्हित प्रति है उससे मिलान करेंगे आप। कुल 600 प्रतिशत हमने निकाल दिया, ये 79.05% हो गया। मशीन में क्लोज का बटन दबाकर ऑफ किया। अब मशीन को ऑफ कर दिया हमने और सारे सील कर दिए। मतपत्र लेखा की एक प्रति सभी एजेंटों को प्रदान की गई। मतदान निष्पक्ष एवं शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न हुआ। ये लिखना बहुत ज़रूरी है। दिनांक लिख दिया, समय लिख दिया हमने, पीठासीन के हस्ताक्षर और नाम और पद। अब दूसरी डायरी है 27 पॉइंट्स की, उसमें क्या भरना है आपको? निर्वाचन क्षेत्र का नाम या विधानसभा का क्षेत्र का नाम भर देंगे और उसकी संख्या भर देंगे। मतदान की तारीख भर देंगे, मतदान स्थल की संख्या एवं नाम भर दिया हमने। मतदान स्थल निम्नांकित में से कहाँ स्थित है? शासकीय में गवर्नमेंट स्कूल होगा तो शासकीय कर देंगे, या गवर्नमेंट जो भी चीज़ होगी तो शासकीय करेंगे। अर्धशासकीय है तो जैसे इंटर कॉलेज वगैरह अर्धशासकीय होते हैं तो वो उसमें अर्धशासकीय कर देंगे। निजी भवन में है तो निजी भवन, अस्थायी संरचना तो अस्थायी संरचना कर देंगे। स्थानीय रूप से भर्ती किए गए मतदान अधिकारियों की संख्या यदि कोई हो तो वैसे होती नहीं है ये, अगर कोई होगी तो आप लिखेंगे, नहीं तो लागू नहीं है कर देंगे। मतदान मशीन ईवीएम उपयोग में लाई गई Control Unit की संख्या यूजली एक एक ही होती है तो आप एक एक लिखेंगे। अगर बाई चांस आपने कोई दूसरी यूज की है, BU अगर मान लीजिए सोलह से ज़्यादा हैं आपके उसमें कैंडिडेट्स जो लड़ रहे हैं वहाँ से, तो दो BU यूज होंगे तो आप उसमें दो लिख देंगे, या बीच में कभी बदलने की आवश्यकता पड़ी है या कुछ गड़बड़ हो गई है उसमें, कोई एरर आ गई है तो उसके अनुसार आप लिख देंगे और उनकी क्रम संख्याएँ भी लिखेंगे। ये सारी क्रम संख्याएँ मशीन्स पर लिखी होंगी।
CU हमने वन लिख दिया, उसकी क्रम संख्या हो गई, BU वन लिख दिया, उसकी क्रम संख्या हो गई। उपयोग में लाई गई पेपर सील, जो पेपर सील ए और बी जिस पे लिखा होता है, जो हमने CU पे लगाई है, Control Unit पे लगाई है, उसकी संख्या लिख देंगे और उपयोग में लाई गई पेपर सील की क्रम संख्या लिख देंगे। पर यहाँ पे देखिए वो नहीं पूछ रहा है, जो आपकी बची हैं तो बची हुई लिखने की आवश्यकता नहीं है। प्रदाय किए गए विशेष टैग की संख्या दो, उनकी ये क्रम संख्याएं हैं, उसमें से हमने उपयोग में लाए गए विशेष टैग की संख्या एक यूज कर लिया और उपयोग में लाए गए विशेष टैग की क्रम संख्या लिख दी हमने, उपयोग में न लाए गए विशेष टैग की क्रम संख्या यहाँ पे लिख दी हमने। जो हमारा क्लोज का बटन होता है वहाँ पे हमें विशेष टैग जो स्पेशल टैग है उसको यूज करना है। देखिए पहले स्ट्रिप सील भी आती थी, अब स्ट्रिप सील्स नहीं है तो इसमें लागू नहीं है लिख देंगे। अगर स्ट्रिप सील बताते हैं वो कि स्ट्रिप सील से भी अगर उसको सील करना है या पिंक पेपर सील से सील करना है तब इसमें आप डिटेल भरेंगे। जिन मतदान केंद्रों में VVPAT का उपयोग हुआ है उन पर लागू सिस्टम, तो VVPAT सभी जगह यूज हो रहे हैं। उपयोग किए गए प्रिंटर की संख्या, प्रिंटर मतलब VVPAT, उसमें एक प्रिंटर यूज होगा यूजली, तो प्रिंटर की क्रम संख्या भी भर देनी है। ऐसे अभ्यर्थियों की संख्या जिन्होंने मतदान केंद्र पर मतदान अभिकर्ता नियुक्त किए हैं, ऐसे अभ्यर्थियों की संख्या, ऐसे आप मान लीजिए चार अभ्यर्थी हैं जिन्होंने नियुक्त किए हैं, तो हमें चार हमारे एजेंट लिख दिए हमने। मतदान के प्रारंभ में उपस्थित मतदान अभिकर्ताओं की संख्या, देखिए मतदान अभिकर्ता पाँच क्यों हैं जब हमने चार नियुक्त किए, तो एक ये निर्वाचन अभिकर्ता है जो उस पर्टिकुलर बूथ के लिए नहीं है, लेकिन उस टाइम पे जब हमने मतदान प्रारंभ किया उस टाइम पे अवेलेबल था तो हमने ये लिख दिया। अभिकर्ताओं की संख्या जो विलंब से आए हों, तो अगर ये चार नियुक्त किए थे और वो विलंब से आए हैं तो यहाँ पे उसकी संख्या लिख देंगे जीरो वन। मतदान के समाप्ति पर उपस्थित मतदान अभिकर्ताओं की संख्या, तो हमारे चार के चार उपस्थित थे तो हमने ये चारों लिख दिए। मतदान केंद्र पर नियत मतदाताओं की कुल संख्या, तो मतदाता जो वोटर हैं हमारे, जो जितने नियत थे हमारी वोटर लिस्ट में थे वो हम लिखेंगे यहाँ पे, हमारे पास 759 थे। निर्वाचक नामावली की चिन्हित प्रति के अनुसार मत देने के लिए अनुज्ञात किए गए निर्वाचकों की संख्या 603 हमने लिखी है। ये 603 P1 ने मार्क किए हैं। जो पुरुष मतदाता है उसके कॉलम में एक तिरछी रेड कलर की रेखा खींची है और जो महिला मतदाता है उसमें तिरछी रेखा भी खींचनी है और जो उसका क्रमांक होगा उस पर गोला भी करना है। ऐसे निर्वाचकों की संख्या जिन्होंने वास्तव में मतदाताओं के रजिस्टर प्रारूप 17A के अनुसार मत दिया है। P2 के पास में गए और उन्होंने वहाँ पर रजिस्टर एंट्री हुई। अब कुछ ऐसे मतदाता होंगे जिन्होंने वोट नहीं दिए होंगे या जिन्होंने साइन करने से मना कर दिया, तो उनकी संख्या तीन है। यहाँ पे लिखा है मतदाताओं की संख्या जिन्होंने मत न देने का निश्चय किया है, यदि कोई है तो तीन है उनकी संख्या। और हमारे जो मशीन में रिकॉर्ड हुए हैं वो 600 हैं, और तो 603 में से हम तीन घटाएंगे तो ये 600 हो गए, तो हमारे ये मैच कर रहे हैं। देखिए ये संख्या हो सकता है कि कंडीशन यही हो लेकिन ये संख्या डिफरेंट हो। 601 मान लीजिए 601 है। एक कंडीशन ऐसी आती है कि किसी ने उनचास एम ए फॉर्म भरा, उनचास एम ए का मतलब उसने ये बोला, ऑब्जेक्शन किया कि जो मैं वोट डाल रहा हूँ वो सही नहीं पड़ रहा है, जो प्रिंटर में जो रसीद दिख रही है मुझे वो किसी दूसरे सिंबल की दिख रही है, जबकि मैं दूसरे सिंबल का बटन दबा रहा हूँ। तो आपने 49 एम ए पीठासीन ने भरा और पीठासीन ने एक वोट को चेक करवाया। उसमें प्रावधान है कि अगर वो गलत चीज़ पाई जाती है उसकी तो उस पर एक हज़ार रुपये का जुर्माना या छः महीने की सज़ा भी हो सकती है। दूसरा, अगर उसकी यह बात सही पाई जाती है कि मशीन में गड़बड़ी है तो उसको आपको बोलना है कि आपको वोट डालने का मौका दिया जाएगा और आपको वो मशीन को सील कर देना है और आपको नई मशीन के लिए आरओ को बोलना है, सेक्टर मजिस्ट्रेट को बोलना है। तो वो सेक्टर मजिस्ट्रेट आपको तीनों चीज़ बदल के देंगे और उस टाइम पे आपको मॉकपोल नहीं कराना है, सिर्फ एक एक बार में एक एक वोट डाल के आपको एजेंट्स को दिखाना है। वैसे ये, ये कंडीशन होती नहीं है। अगर ये कंडीशन कुछ भी नहीं है और ये तीनों ऐसे भी नहीं है कि जिन्होंने वोट डालने से मना किया हो, ज़्यादातर लोग अगर आए हैं, अंदर आए हैं तो वोट डालते ही हैं, तो ये ये जीरो जीरो हो जाएंगे, तो ये जीरो हो जाएगा और ये 603, 603 और ये 603 हो जाएंगे। दूसरा कंडीशन ज़्यादातर केसेस में ये होगा। मैंने जो कंडीशन मैक्सिमम कंडीशन ये हो सकती है, इसके अलावा कुछ नहीं हो सकता है, तो मैंने सारी टाइप की कंडीशन कंसीडर कर ली है। प्रथम मतदान अधिकारी के हस्ताक्षर, यहाँ पे मतदाताओं के रजिस्टर के सार साधक मतलब द्वितीय मतदान अधिकारी के यहाँ पे साइन हो जाएंगे। निर्वाचकों की संख्या जिन्होंने मत दिए, अब जिन वोटर्स ने मत दिए, पुरुष कितने थे, महिला कितने थे, वो लिख देंगे हम यहाँ पे। थर्ड जेंडर कोई होगा तो लिख देंगे, नहीं है तो जीरो कर देंगे। कुल हमारे हो गए। चुनौती युक्त चैलेंज मत, चैलेंज मत किए और जो स्वीकार कर लिए, किसी का चैलेंज स्वीकार हो गया, सही पाया गया चैलेंज, तो उसको हम दो रुपये लौटा देंगे। और अस्वीकृत जो चैलेंज सही नहीं पाए गए वो एक है तो उससे हमने दो रुपये ले लिए हैं, तो जब्त की गई धनराशि दो हो गई। उन व्यक्तियों की संख्या जिन्होंने निर्वाचन ड्यूटी प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने पर मत दिए। देखिए, कोई अगर ईडीसी का प्रमाण पत्र लेके आता है तो वो आपका वोटर लिस्ट में नहीं लिखा होगा उसका, तो आप नीचे उसको ईडीसी वन टू कर देंगे और वहाँ पे आपकी संख्या चेंज हो जाएगी। जहाँ पे 759 था वो 760, 761 जितने भी होंगे, एक दो जो भी होंगे तो उनको जोड़ के आप कर देंगे और आपके वहाँ पे मतों की संख्या भी बढ़ जाएगी। वो सारा मतपत्र लेखा में भरा जाएगा तो मतपत्र लेखा से वहाँ से वो घट जाएंगे और आपको पता चल जाएंगे कि कौन से tender vote घटाने हैं, कौन से वोट घटाने हैं, वो सारी चीज़ें मतपत्र लेखा में मैंने बताई हुई हैं। तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप मतपत्र लेखा वहाँ से समझ सकते हैं। विदेशी मतदाता जिन्होंने वोट दिया, कोई भी नहीं है तो क्रॉस कर देंगे या जीरो लिख देंगे। उन निर्वाचकों की संख्या जिन्होंने साथियों की सहायता से मत दिया, साथियों की सहायता से पीठासीन घोषणा में भरेंगे। साथी मतलब जो अंधे या निशक्त वोटर हैं उनके साथ में एक साथी वोट दे सकता है जिसके बाएँ हाथ की मध्यमा उंगली पर निशान लगेगा और वोटर के बाएँ हाथ की तर्जनी उंगली पर निशान लगेगा। लेकिन वो वोटर सिर्फ एक बार ही उसका किसी का भी सहायक बन सकता है और उस और उसका उस वोटर लिस्ट में नाम हो। प्रॉक्सी द्वारा दिए गए मतों की संख्या, अगर कोई ऐसा होता है जिस पे कि वो सर्टिफिकेट होता है कि वो दूसरे का वोट डालने के लिए अधिकृत है तो उसको प्रॉक्सी वोटर कहते हैं। उसके पास में सर्टिफिकेट होता है आरओ का, जैसे सशस्त्र सीमा बल या उनकी पत्नियां या ऐसे लोग जो वहाँ से ड्यूटी का सर्टिफिकेट होता है उनका, तो वो प्रॉक्सी वाला वोट डाल सकते हैं। तो प्रॉक्सी द्वारा दिए गए मतों की संख्या यहाँ पे दर्ज की जाएगी। अगर कोई tender vote पड़ा है, निविदित मत मतलब tender vote पड़ा है, तो उसकी संख्या यहाँ पे लिखी जाएगी। लेकिन जो tender vote होगा वो बैलेट पेपर से पड़ेगा। निर्वाचकों की संख्या जिनमें उनकी उम्र के बारे में घोषणा प्राप्त की हो, उम्र की अगर किसी की उम्र आपको कम लगती है तो उन्होंने पर्याप्त प्रूफ दे के घोषणा की हो और उस पर साइन किया हो तो उनकी यहाँ पे संख्या लिखेंगे। अगर किसी ने घोषणा करने से मना कर दिया है तो उसका वोट नहीं पड़ेगा, तो उसकी संख्या यहाँ पे लिखेंगे। क्या मतदान स्थगित करना आवश्यक था, यदि ऐसा था तो ऐसे स्थगन के कारण, अगर कोई रीजन होगा तो यहाँ पे लिखेंगे, अगर नहीं स्थगित हुआ है तो यहाँ पे कुछ नहीं लिखेंगे, क्रॉस लिख कर देंगे या लागू नहीं है लिखेंगे। अब देखिए यहाँ पे दो दो घंटे बाद पड़े हुए मतों की संख्या लिखनी है आपको। हमने पहली डायरी में भी लिखी थी, सात से नौ, नौ से ग्यारह, ग्यारह से एक, एक से तीन, तीन से पाँच तक और पाँच से छः बजे तक या साढ़े छः बजे तक जब तक भी वोट पड़े हैं, यहाँ पर टोटल करके लिख देंगे। मतदान के प्रारंभ और समापन के समय के अनुरूप आवश्यक परिवर्तन किए जा सकते हैं, तो यहाँ पे जो लिखे हैं उनमें आवश्यक परिवर्तन किए जा सकते हैं। मतदान समाप्त होने के समय पंक्तिबद्ध मतदाताओं को समय पर दी गई पर्चियों की संख्या, छः बजे आठ पर्ची दी गई, जो लाइन में लगे थे उनकी संख्या यहाँ पे लिख देंगे। अंतिम मतदाता के मत देने के पश्चात मतदान समाप्ति का समय था साढ़े छः बजे, तो हमने वो समय लिख दिया। निर्वाचन अपराधकों का विस्तृत विवरण अगर कोई नहीं है तो लागू नहीं, अगर कोई ऐसा मामला हुआ है, रजिस्टर हुआ है तो आपको वो लिखना पड़ेगा। क्या निम्नलिखित कारणों से मतदान में कोई विघ्न या बाधा उत्पन्न हुई तो वो लिख देंगे आप। क्या मतदान स्थल पर उपयोग में लाई गई किसी भी मतदान मशीन को कोई समस्या हुई या कोई त्रुटि हुई है, जो अनियमितता हुई है, वो सारी चीज़ें आप यहाँ से देख के उनको भर देंगे। वैसे ये सारे केसेस निल ही जाते हैं, ऐसा कुछ होता नहीं है। होगा तो आप वैसे ही उस टाइम पे सारे प्रपत्र भर के ही जाएंगे, और अगर नहीं भरे होंगे तो वो वहाँ पे भरवा लेंगे अगर कोई ऐसी दुर्घटना घटित होती है तो। स्थान आप लिख देंगे, प्राथमिक पाठशाला वेदई, जो भी आपका मतदान स्थल था वो उसका नाम लिख देंगे, यहाँ पे तारीख लिख देंगे, यहाँ पे पीठासीन अधिकारी के साइन, नाम और पद जरूर लिखें सब जगह। यह डायरी मतदान मशीन, विजिट सीट, पर्यवेक्षक की सोलह पॉइंट रिपोर्ट और अन्य मोहरबंद पत्रों के साथ रिटर्निंग ऑफिसर को भेजनी चाहिए। पर्यवेक्षक की सोलह पॉइंट की रिपोर्ट, विजिट सीट और एक एब्स्ट्रैक्ट स्टेटमेंट होता है, उसको हम अगले वीडियो में देखेंगे।
इसमें लास्ट में भी आपको यहाँ पे लिखना है, मतदान सुबह सात बजे से प्रारंभ होकर साढ़े छः बजे तक निष्पक्ष एवं शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न कराया गया। ये जो लिखना ज़रूरी है, अगर आपने ये नहीं लिखा तो वहाँ पे काउंटर पे आपसे तभी ये लिया जाएगा डायरी जब आप ये लिख देंगे। मतपत्र लेखा मतपत्र लेखा आपको कैसे भरना है? मतपत्र लेखा आपको कम से कम देखिए दो प्रति में वहाँ पे जमा होगा, एक प्रति में आप मशीन पर बांधेंगे तो तीन प्रति ये हो गई और एजेंट्स जितने भी हैं उसके हिसाब से आप बना लीजिए। ऐसे कर सकते हैं कि एक एजेंट के लिए बना लें और दूसरा उसको फ़ोटोकॉपी करवा लें, या फिर अगर आपके पास में पर्याप्त प्रति हैं या पर्याप्त समय है तो आप अलग अलग बना के उनको दे सकते हैं। यहाँ पे देखिए रिकॉर्ड किए गए मतों का लेखा 16 हाथरस निर्वाचन क्षेत्र से उत्तर प्रदेश राज्य क्षेत्र की विधानसभा के लिए निर्वाचन, विधानसभा का यह क्षेत्र है 79 सादाबाद, निर्वाचन क्षेत्र 79 सादाबाद। मतदान स्थल की संख्या और नाम 264 प्राथमिक पाठशाला वेदी, कमरा नंबर 01। मतदान स्थल पर प्रयुक्त मतदान मशीन यूजली एक ही यूज होती है, उसके Control Unit का नंबर, मतदान यूनिट का नंबर, बैलेट यूनिट और VVPAT का नंबर। मतदान केंद्र को नियत निर्वाचकों की कुल संख्या, कुल कितने वोटर मिले हैं 759, हमने पहले ही देखा है। मतदाताओं के लिए रजिस्टर 17 ए में यथा प्रविष्ट मतदाताओं की कुल संख्या 603 ने रजिस्टर में एंट्री की 603 ने, लेकिन तीन मतदाता ऐसे आए जिन्होंने अपना मत रिकॉर्ड नहीं करने का विनिश्चय किया, तो तीन ऐसे होंगे इसमें जो नहीं डालेंगे वोट। उनचास एम के अधीन मतदान के लिए अनुज्ञात नहीं किए गए, ये वो होते हैं जो मतदान की प्रक्रिया का उल्लंघन करते हैं और पीठासीन अधिकारी इनको मत नहीं डालने देते हैं, तो उनकी संख्या यहाँ पे लिखी जाती है। अब देखिए उनचास एम ए के अधीन रिकॉर्ड किए गए परीक्षण मतों को घटाए जाने की आवश्यकता होगी। देखिए इसको कैसे घटाना है और क्या है ये परीक्षण मत। कोई वोटर आया, वो वोटर किसी और पे डालना चाहता था वोट और उसने बोला कि मशीन में कोई दूसरा सिंबल VVPAT पे दिख रहा है। मान लीजिए वो ए पे डालना चाहता था, ए सिंबल पे डालना चाहता था, लेकिन बी सिंबल उसको दिख रहा है, तो वो पीठासीन अधिकारी के पास में गया कि जो मेरा वोट पड़ रहा है वो गलत पड़ रहा है, मैंने ए पे डालना चाहता था जबकि बी की पर्ची आई है। तो पीठासीन अधिकारी उनचास एम ए के थ्रू फॉर्म भरेंगे और उसको परीक्षण मत दिखाएंगे, एजेंट्स की उपस्थिति में परीक्षण मत दिखाएंगे। कुल संख्या जीरो वन है। प्रारूप सत्रह ए में मतदाताओं की क्रम संख्या, मतलब उसकी क्रम संख्या क्या थी वो यहाँ पे लिखेंगे जो सत्रह ए में उसकी दर्ज हुई है।
अब उसको जो परीक्षण मत हम दिखाएँगे उसका यहाँ पे विवरण भरेंगे कि जो परीक्षण मत उसने डाला था वो किसको डाला था। यहाँ पे देखिए क्रमांक लिख देंगे उसका, अभ्यर्थी का नाम लिखेंगे और मतों की संख्या जो भी एक दो जो भी पड़ा है वो लिख देंगे। अब क्योंकि ये एक जो वोट पड़ा है जो एक्स्ट्रा है इसको घटा के लिखेंगे। मतदान मशीन के अनुसार रिकॉर्ड किए गए मतों की कुल संख्या six hundred, six hundred one हो गई, लेकिन इसको घटा के यहाँ पे लिखना है आपको। क्या मत छः के सामने दर्शित मतों की संख्या मत दो के सामने दर्शित मतदाताओं की कुल संख्या ऋण माइनस मत तीन के सामने यथादर्शित मत रिकॉर्ड नहीं करने का विनिश्चय करने वाले की संख्या ऋण मत चार के सामने यथादर्शित मतदान करने के लिए अनुज्ञात नहीं किए गए मतदानों की संख्या two minus three minus four. यहाँ मशीन में 601 मत दिखेंगे, जिन्होंने 601 माइनस जीरो एक परीक्षण मत 600 प्राप्त होता है। यहाँ पे हमारे 603 हैं टोटल जो 17 ए में रजिस्टर्ड हैं। देखिए दो नंबर पे क्या है हमारा, 17 ए में रजिस्टर्ड, दो माइनस तीन माइनस चार, तो हमारा ये दो में थे 603 और तीन नंबर पे जो हमने लिखे थे वो थे तीन और चार पे थे वो जीरो थे, तो 603 में से माइनस थ्री माइनस जीरो तो 600 हो गए ये। उन मतदाताओं की संख्या जिन्हें निविदत मतपत्र दिए गए, जिन्हें tender vote डाला है जिन्होंने, जिनको निविदत मतपत्र दिए हैं तो उनकी संख्या दो है। ये बैलेट पेपर से पड़े होंगे। निविदत मतपत्रों की संख्या यहाँ पे लिखेंगे। प्रयोग के लिए प्राप्त 20 कहाँ से कहाँ तक, पैंतालीस इकसठ इक्यासी से लेके पैंतालीस बासठ जीरो जीरो तक। निर्वाचकों को जारी किए गए दो, तो हम उल्टे क्रम में जारी करेंगे, पैंतालीस बासठ जीरो जीरो और पैंतालीस इकसठ निन्यानवे। ये आपको अन्य वोटर्स को दे दिए। अब जो बचे हैं वो अठारह, पैंतालीस इकसठ इक्यासी से लेके पैंतालीस इकसठ अठानवे तक, अठारह आपके पास में बच गए। प्रदाय की गई पेपर सील की क्रम कुल संख्या दो दी है, क्रम संख्या कहाँ से कहाँ तक। प्रयुक्त किए गए पेपर सील की कुल संख्या जीरो वन, उसकी क्रम संख्या लिख दी हमने। रिटर्निंग ऑफिसर को वापस की गई अप्रयुक्त पेपर सील की कुल संख्या एक, उसको भी हमने क्रमांक लिख दिया उसका। क्षतिग्रस्त पेपर सील यदि कोई हो तो कुल संख्या, तो वो नहीं है तो जीरो कर देंगे। स्थान हम जहाँ पर आपके वोट पड़ रहे हैं उसी का स्थान का नाम लिखेंगे, तारीख लिखेंगे, पीठासीन अधिकारी के हस्ताक्षर, मतदान केंद्र का क्रमांक और नाम। इधर की साइड में मतदान अभिकर्ताओं के साइन कराएंगे और जितनी भी कॉपी आपको आवश्यकता होगी उनको देने के लिए उतनी दे देंगे और आपको कम से कम दो जमा करनी है वहाँ पे और एक ईवीएम के साथ में आपको टैग करना है। अब देखिए निर्वाचन में प्रयुक्त पत्र मुद्राओं का अभिलेखीकरण, निर्वाचन क्षेत्र 79 सादाबाद, मतदान केंद्र की संख्या लिख दी आपने। उपयोग में लाई गई इलेक्ट्रॉनिक मशीनों की संख्या यूजुअली एक ही होती है तो एक लिखेंगे। इलेक्ट्रॉनिक मशीनों का नंबर, Control Unit का नंबर, बैलेट यूनिट का नंबर और VVPAT का नंबर और उपयोग में लाई गई पत्र मुद्राओं जो ग्रीन पेपर सील है, संशोधित ग्रीन पेपर सील, उसका नंबर लिखेंगे यहाँ पे। भाग दो, पत्र मुद्राओं का लेखा है ये, मतदान अभिकर्ताओं के इधर हस्ताक्षर हो जाएंगे, पीठासीन अधिकारी के इधर हस्ताक्षर हो जाएंगे। क्रम संख्या इतने से क्रम संख्या इतने तक पत्र मुद्रा जारी की गई, दो पत्र मुद्राएँ जारी की गई हैं। जारी की गई पत्र मुद्राओं की संख्या दो, उपयोग में लाई गई पत्र मुद्राओं की संख्या एक, उसका क्रमांक लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। रिटर्निंग ऑफिसर को वापस की गई अप्रयुक्त पत्र मुद्राओं की संख्या एक, दो में से तीन को घटाना है। तारीख लिख देंगे और स्थान लिख देंगे। ये पत्र मुद्रा लेखा हो गया। अब देखिए चैलेंज्ड वोट, चैलेंज वोट की रसीद आपको कैसे बनानी है। बुक नंबर जीरो वन, प्रश्न संख्या जीरो एक, श्री जो भी मतदान अभिकर्ता है जिसने ऑब्जेक्शन किया है उससे जो दो रुपये लिए हैं उसका नाम लिखा है यहाँ पे, तारीख ये लिखी है, पीठासीन अधिकारी मतदान केंद्र के लिए क्रम संख्या यहाँ पे लिख देंगे। फॉर फीटेड टू गवर्नमेंट, पीठासीन अधिकारी चुनाव संचालन नियम ये दो रुपये वापस प्राप्त की, दिनांक इतना, प्रत्याशी यहाँ पे मतदान एजेंट का नाम और हस्ताक्षर यहाँ पे ये वापस किए हैं तो यहाँ पे एजेंट का नाम लिख देंगे। बुक नंबर, प्रश्न संख्या नंबर, कार्यालय पीठासीन अधिकारी मतदान केंद्र नंबर इतना, विधानसभा का क्षेत्र यहाँ पे लिख देंगे, निर्वाचन क्षेत्र सिक्सटीन हाथरस संसदीय निर्वाचन क्षेत्र जिसमें अठहत्तर सादाबाद विधानसभा आती है कि मतदान केंद्र संख्या दो सौ चौंसठ के लिए पीठासीन अधिकारी का कार्यालय श्री मोनू। मतदान अभिकर्ता से दो रुपये नकद निर्वाचन का संचालन नियम उन्नीस सौ इकसठ के नियम छत्तीस के अधीन आपत्ति की निक्षिप्त राशि के रूप में प्राप्त किए। मतदान केंद्र यहाँ पे केंद्र का लिख देंगे और तारीख कर देंगे और यहाँ पीठासीन अधिकारी के हस्ताक्षर कर देंगे आप। शिकायती पत्र है ये। शिकायती पत्र कौन सा है? जो गलत वोट है, फर्जी वोट है, जो फर्जी वोट पड़ा है इसको चैलेंज किया गया, उस फर्जी वोट को हम देखेंगे, यहाँ पे भरेंगे और शिकायती पत्र के थ्रू एसएचओ को देंगे। थाना अधिकारी, यहाँ पे थाना जिस भी थाने के में दे रहे हैं उस थाने का यहाँ पे नाम लिखेंगे। विषय 79 सादाबाद विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र के केंद्र का नाम लिखेंगे। प्रतिरूपण, मतदान की तारीख। महोदय, मुझे यह सूचित करना है कि श्री मोहित पुत्र श्री भृंगीलाल बेदई निवासी ने उस व्यक्ति की पहचान के बारे में आक्षेप किया है जिसे ये जो है ऑब्जेक्शन करता है उसका नाम लिखा जाएगा यहाँ पे, जिसे श्री हुकुम सिंह, हुकुम सिंह मतलब जो पुलिस का कर्मी है या सीपीएफ का कर्मी है जिसको सुपुर्द किया जाना है, हुकुम सिंह पुलिस के सुपुर्द किया जा रहा है। इस व्यक्ति ने श्री राम सनेही होने का दावा किया, इसने मतलब ये गलत वोट डालने का दावा किया, जिसका नाम अठहत्तर सादाबाद निर्वाचन क्षेत्र की निर्वाचक नामावली के भाग संख्या इतने में क्रम संख्या इतने पर दर्शित है। यह व्यक्ति यह साबित नहीं कर सका कि वही उक्त निर्वाचक है। मेरे विचार में यह छद्मवेशी है, अतः आपसे निवेदन है कि आप भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा एक सौ इकहत्तर एफ के अधीन यथा अपेक्षित कार्रवाई करें। स्थान लिखना है, तारीख लिखना है। प्रति 78 सादाबाद विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र के रिटर्निंग ऑफिसर और जिसको भी प्रेषित करनी है आपको जोनल मजिस्ट्रेट को प्रेषित। भवदीय हस्ताक्षर यहाँ पे हो जाएंगे। यहाँ पे आपके पीठासीन के हस्ताक्षर। और देखिए ये रसीद, रसीद कौन देगा? जो पुलिस वाला जिसके सपुर्द सुपुर्द किया है आपने, के यहाँ पे साइन करवाएंगे और वो उसको आप सुपुर्द करेंगे। उक्त पत्र तथा उसमें निर्दिष्ट व्यक्ति उपयुक्त पीठासीन अधिकारी द्वारा तारीख बीस दो दो हज़ार बाईस को चार बज के पाँच मिनट पर मेरे सुपुर्द किए गए। यहाँ संबंधित रिटर्निंग ऑफिसर का पद एवं पदनाम लिखा जाएगा, हुकुम सिंह ऐसा ही सादाबाद, जिसको भी आपने दिया है। अब देखिए पीठासीन अधिकारी की घोषणाएँ। पीठासीन अधिकारी की मतदान आरंभ होने के पूर्व पीठासीन अधिकारी द्वारा घोषणा की जाएगी। विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र से निर्वाचन, मतदान केंद्र की क्रम संख्या, मतदान की तारीख। मैं तद द्वारा घोषणा करता हूँ कि मैंने मतदान अभिकर्ताओं और अन्य उपस्थित व्यक्तियों को मॉक पोल आयोजित करके यह प्रदर्शित कर दिया है कि मतदान मशीन पूर्णतः चालू हालत में है और उसमें पहले से कोई मत रिकॉर्ड नहीं किया गया है। तो उसको टोटल दिखाना देना है सबको। यह प्रदर्शित कर दिया है कि मतदान के दौरान उपयोग में लाई जाने वाली निर्वाचक नामावली की चिन्हित प्रति में डाक मतपत्र और निर्वाचन ड्यूटी प्रमाण पत्र पीबी और ईडीसी के लिए प्रयुक्त चिन्हों के सिवाय कोई भी चिन्ह नहीं है। यह प्रदर्शित कर दिया है कि मतदान के दौरान प्रयुक्त किए जाने वाले मतदाताओं के रजिस्टर प्रारूप 17A पर किसी भी निर्वाचक के संबंध में कोई भी प्रविष्टि नहीं है। कि मैंने मतदान मशीन के Control Unit के परिणाम अनुभाग की सुरक्षा के लिए प्रयुक्त पेपर सीलों पर अपने हस्ताक्षर कर दिए हैं और उस पर ऐसे मतदान अभिकर्ताओं के हस्ताक्षर करवा लिए हैं जो उपस्थित हैं और हस्ताक्षर करने के इच्छुक हैं। यह कि मैंने स्पेशल टैग पर Control Unit का क्रम संख्या लिख दी है और मैंने स्पेशल टैग के पीछे की तरफ अपने हस्ताक्षर कर दिए हैं। अभ्यर्थियों मतदान अभिकर्ताओं के हस्ताक्षर भी प्राप्त कर लिए हैं जो उपस्थित हैं और हस्ताक्षर करने के इच्छुक हैं। मैंने स्ट्रिप सील पर अपने हस्ताक्षर कर दिए तथा उस पर ऐसे उपस्थित अभ्यर्थियों तथा एजेंट के हस्ताक्षर प्राप्त कर लिए हैं जो हस्ताक्षर करने के इच्छुक हैं। यहाँ पे देखिए मतदान अभिकर्ताओं के हस्ताक्षर और जिस भी अभ्यर्थी का वो मतदान अभिकर्ता है उसका नाम यहाँ पे आएगा। यहाँ पे हस्ताक्षर करवा लीजिए, चार पाँच जो भी हैं उनके हस्ताक्षर करवा लिए हैं और ये किस अभ्यर्थी के हैं ये लिख दिया है, यहाँ पे तारीख लिख दी है और यहाँ पे साइन कर दिए हैं। पीठासीन अधिकारी द्वारा पश्चातवर्ती एक मशीन के अलावा अगर कोई और दूसरी मशीन आपने यूज की है तो उसके लिए आप यहाँ पे लिखेंगे। वैसे ये ऑप्शन ज़्यादातर होगा नहीं क्योंकि पहली मशीन ही काम आएगी, एक ही मशीन बहुत होगी, तो आप एन ए लागू नहीं है लिख देंगे इसमें और सारी चीज़ें भरेंगे इसमें। आप अभिकर्ताओं के हस्ताक्षर करवा लेने हैं और मत और जिसका भी मतदान अभिकर्ता है अभ्यर्थी का नाम लिखने हैं और यहाँ पे हस्ताक्षर हो जाएंगे और आपके नीचे हस्ताक्षर हो जाएंगे। अगर कोई हस्ताक्षर करने से इनकार करता है तो उसका यहाँ पे नाम लिखना है और आपको तारीख और समय लिख देना है। अब देखिए मतदान के अंत में घोषणा। मैंने उन मतदान अभिकर्ताओं को जो मतदान बंद होने के समय मतदान केंद्र में उपस्थित थे और जिन्होंने नीचे हस्ताक्षर किए हैं, निर्वाचनों के संचालन का नियम ये भी है 17 सी के भाग फर्स्ट रिकॉर्ड किए गए मतों का लेखा में प्रत्येक प्रविष्टि की एक एक अनप्रमाणित प्रति दे दी है, उनको दे दिया है एक एक मतपत्र लेखा। यहाँ पे सबके हस्ताक्षर हो जाएंगे और किस किस अभ्यर्थी के हैं उसका नाम लिख दिया जाएगा।
ये आपके यहाँ पे हस्ताक्षर हो जाएंगे, तारीख और समय। समय देखिए साढ़े छः बजे लिखा है, साढ़े छः बजे मतदान बंद हुआ है आपका, तो साढ़े छः बजे यहाँ पे लिखा है। इसके बाद में मतदान मशीन को मुहरबंद करने के पश्चात घोषणा। मतदान मशीन की Control Unit और मतदान यूनिट के कैरिंग केसों पर मैंने मुद्रा लगा दी है, मतलब सील लगा दी है, और मतदान अभिकर्ताओं को जो मतदान के अंत में मतदान केंद्र में उपस्थित थे उनकी मुद्रा लगाने की अनुज्ञा दे दी है। तो ये साइन करवा लिए हैं उनसे। यहाँ पे समय है six forty five P M. अब देखिए निर्वाचक द्वारा उसकी आयु के संबंध में घोषणा का प्रारूप। अगर किसी की आयु 18 वर्ष से आपको कम लगती है तो उसके यहाँ पे घोषणा करेगा वो और साइन करेगा। निर्वाचक के हस्ताक्षर, अंगूठे की छाप, नाम अमन, पिता का नाम ब्रजमोहन शर्मा, निर्वाचक नामावली की भागा संख्या 264, निर्वाचक की क्रम संख्या 448। तारीख हो गई यहाँ पे। प्रमाणित किया जाता है कि उपर्युक्त नामधारी निर्वाचक ने मेरे सामने उपर्युक्त सत्यनिष्ठा की घोषणा की और उस पर हस्ताक्षर किए। यहाँ पे हस्ताक्षर हो जाएंगे, नाम हो जाएगा, सारी चीज़ें हो जाएंगी। यहाँ पे जिसने भी आयु के संबंध में घोषणा की है उसका अनुलग्नक भरेंगे, वो सारी चीज़ें भरेंगे। मतदाता का नाम, निर्वाचक नामावली में भाग संख्या तथा क्रम संख्या, निर्वाचक नामावली में दर्ज उम्र और पीठासीन अधिकारी द्वारा यथा निर्धारित आयु, जो पर्याप्त प्रूफ के साथ में जब संतुष्ट हो जाएगा तो वो ये फॉर्म भर देगा। अब देखिए अंधे तथा शिथिलांग निर्वाचकों के साथी द्वारा घोषणा। कोई ऐसे अंधे या शिथिलांग आते हैं और उनका ये साथी आता है तो साथी उसको घोषणा करेगा वोट डालने के लिए। मतदान केंद्र का संख्या और नाम लिख दिया यहाँ पे। मैं, ये साथी है बीरेंद्र सिंह, पुत्र श्री भगवान सिंह, ये शिथिलांग मतदाता हैं, आयु 42 वर्ष, बेदई का निवासी, पूरा पता लिख दिया। यह घोषणा करता हूं कि मैंने आज तारीख 20/2/2022 को किसी भी मतदान केंद्र पर किसी अन्य निर्वाचक के साथी के रूप में कार्य नहीं किया है। मैं श्री भगवान सिंह की ओर से अपने द्वारा अभिलिखित किए मत को गुप्त रखूंगा। उन्होंने जो मत बताया है या तो वो खुद डालेंगे या फिर जो साथी को बताया है वो साथी दबाएगा, उसको गुप्त रखा जाएगा। साथी के हस्ताक्षर होंगे यहाँ पे। और अगर ऐसा शिथिलांग मतदाता है जो स्वयं अंगूठा निशानी या साइन नहीं कर सकता है तो वो 17A में भी साथी ही हस्ताक्षर करेगा और उसकी टिप्पणी में लिखा जाएगा कि साथी द्वारा हस्ताक्षर किए गए। इसमें जो साथी होगा, साथी के मध्यमा उंगली पर, बाएं हाथ की मध्यमा उंगली पर स्याही लगाई जाएगी। और उनचास एम ए के तहत घोषणा। सामान्य निर्वाचन उत्तर प्रदेश 2022, विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र का क्रमांक एवं नाम 79 सादाबाद, मतदान केंद्र संख्या एवं नाम। मतदान का घोषणा पत्र का प्रारूप निर्वाचन संचालन नियम उन्नीस सौ इकसठ के नियम उनचास एम ए के तहत निर्वाचक संचालन नियम उन्नीस सौ इकसठ के नियम उनचास एम ए के उपनियम एक के तहत मैं सत्य निष्ठापूर्वक घोषणा एवं पुष्टि करता हूँ कि बैलेट यूनिट से जुड़े प्रिंटर द्वारा उत्पन्न पेपर स्लिप में दर्शाया गया उम्मीदवार का नाम और या चिन्ह उस उम्मीदवार से भिन्न है जिसके लिए मैंने संबंधित नीला बटन दबाकर अपना मतदान किया था। तो कोई ऑब्जेक्शन किया जाता है तो उसमें वो ये घोषणा करेगा। मतदाता के हस्ताक्षर, अंगूठे का निशान, मतदाता का नाम, पिता का नाम, मतदाता सूची की भाग संख्या, उक्त भाग में मतदाता का क्या क्रमांक है और मतदाता रजिस्टर में फॉर्म 17A में उसका क्या क्रमांक लिखा गया है। और उसके सामने टिप्पणी में लिखेंगे कि टेस्ट वोट डाले गए, जितने भी टेस्ट वोट डाले गए उनकी संख्या भी लिखेंगे, दो टेस्ट वोट डाले गए या एक टेस्ट वोट डाले गए। दिनांक होगा, प्रमाणित किया जाता है कि ऊपर नामित मतदाता द्वारा उक्त घोषणा मेरे समक्ष की गई है। यहाँ पीठासीन के हस्ताक्षर, नाम और पदनाम। देखिए मॉकपोल जब सुबह साढ़े पाँच बजे अगर पर्याप्त संख्या में मतदान अभिकर्ता आ जाते हैं तो तो आप साढ़े पाँच बजे स्टार्ट करेंगे। अगर नहीं आते हैं तो आप मैक्सिमम पौने छः बजे स्टार्ट करेंगे और पौने छः बजे आप उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग करेंगे। मैं प्रमाणित करता हूं कि भारत निर्वाचन आयोग के सभी निर्देशों का निष्ठापूर्वक पालन करते हुए मैं यहाँ पे पीठासीन अधिकारी का नाम, मतदान केंद्र का क्रमांक व नाम, विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र, यहाँ पे मैं आज दिनांक इतने को इतने बजे पाँच चालीस मॉक पोल का संचालन किया। पाँच चालीस पे स्टार्ट किया है। CU की क्रम संख्या लिखेंगे, BU की क्रम संख्या, VVPAT की क्रम संख्या। नोटा सहित प्रत्येक अभ्यर्थी के लिए दिए गए वोटों की कुल संख्या पचास है। यह सुनिश्चित किया गया है कि सभी अभ्यर्थी नोटा का बटन दबाए जाने पर एलईडी जल रही है तथा बटन दबाए जाने पर बीप की आवाज़ भी सुनाई दे रही है। मॉक पोल के दौरान दिए गए वोटों का अभ्यर्थीवार विवरण एवं परिणाम निम्नानुसार है। अभ्यर्थी के नाम लिखेंगे और नोटा भी लिखेंगे। नोटा किस मॉक पोल के दौरान डाले गए वोटों की संख्या कितनी है, CU के दिखाई जा रही वोटों की संख्या, घटना की गई प्रिंटेड पेपर स्लिप की संख्या और डाले गए वोट दिखाया गया परिणाम, ये दोनों मैच होने चाहिए। अगर मैच नहीं हुआ तो आपको वो सारी ईवीएम बदलनी पड़ेंगी। कुल योग पचास पचास पचास। वास्तविक मतदान की शुरुआत में CU में दिखाया गया मतदान का दिनांक व समय पाँच चालीस, जितने भी सेकंड हो रहे थे वो दिखा दिया हमने। मतदान अभिकर्ता का नाम, दल का नाम, अभ्यर्थी का नाम, मतदान अभिकर्ता के हस्ताक्षर यहाँ पे लेंगे। अगर इनमें से कोई भी नहीं आया है अथवा मॉक पोल के लिए निर्धारित समय में कोई भी मतदान अभिकर्ता उपस्थित नहीं था, केवल एक अभ्यर्थी का अभिकर्ता उपस्थित था, पंद्रह मिनट प्रतीक्षा करने के पश्चात मैंने अन्य मतदान कर्मियों के साथ पाँच पैंतालीस बजे मॉक पोल का संचालन किया। अगर एक ही उपलब्ध था तो आपको ऐसे करना है और उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग भी करनी है। दिनांक ये हो गया आपका और समय six forty five A M, आपका मॉक पोल सिक्स फोर्टी फाइव पे ख़त्म हो गया। तो ये मॉक पोल सर्टिफिकेट आपने बना लिया। पीठासीन अधिकारी का नाम व हस्ताक्षर, मतदान केंद्र क्रमांक और मतदान केंद्र का नाम। मतदान ड्यूटी प्रमाण पत्र, ये मतदान ड्यूटी प्रमाण पत्र सेक्टर मजिस्ट्रेट पीठासीन को देंगे और पीठासीन मतदान दल के जो P one, P two, P three होंगे उनको देंगे। अब देखिए मतदान अभिकर्ताओं की नियुक्ति कैसे भरनी है, कैसे भरना है। मैं प्रारूप 10 जो आपका मतदान अभिकर्ता होगा वो भरवा के लाएगा या फिर आप इसको भर के देंगे और वो साइन करवा के लाएगा अभ्यर्थी से या निर्वाचन अभिकर्ता से, तभी आपको उसको पोलिंग एजेंट बनाना है। अब देखिए यहाँ पे 79 सादाबाद विधानसभा के लिए निर्वाचन में यहाँ पे अभ्यर्थी का नाम लिखा जाएगा। उसके बाद में अगर कोई निर्वाचन अभिकर्ता है जो उस अभ्यर्थी ने नियुक्त किया है कि ये निर्वाचन अभिकर्ता है, उसके लेटर हेड पे लिखा होगा कि यह विभिन्न मतदान केंद्रों पर मतदान अभिकर्ता चुनने के लिए ऑथराइज्ड है, तो उसका नाम यहाँ पे लिखा जाएगा। जो वर्णित निर्वाचन में अभ्यर्थी है, निर्वाचन अभिकर्ता है। एतद द्वारा यहाँ पे जो आपका मतदान अभिकर्ता बनेगा उसका नाम और पता लिखा जाएगा। मोनू सनय राम खिलाड़ी निवासी वेदई, नाम और पता, और कौन से केंद्र पे 264 प्राथमिक पाठशाला वेदई यहाँ पे लिखेंगे। इसमें हाजिर रहने के लिए मतदान अभिकर्ता के रूप में नियुक्त करता हूँ। देखिए अभ्यर्थी साइन करेगा तो यहाँ पे अभ्यर्थी के साइन आ जाएंगे, और अगर निर्वाचन अभिकर्ता साइन करेगा तो यहाँ पे निर्वाचन अभिकर्ता के साइन आ जाएंगे। मैं ऐसे मतदान अभिकर्ता के रूप में कार्य करने के लिए सहमत हूँ। यहाँ पे मतदान अभिकर्ता के हस्ताक्षर होंगे। यहाँ पे अभ्यर्थी रामवीर उपाध्याय है, निर्वाचन अभिकर्ता संदीप है और मतदान अभिकर्ता मोनू है। तो इस चीज़ को आपको समझ लेना है, दोबारा से आप देख लीजिए इसको ध्यान से। मतदान अभिकर्ता द्वारा पीठासीन अधिकारियों को दिए जाने वाला प्रमाण पत्र। मैं मोनू पुत्र श्री राम खिलाड़ी निवासी बेदई, डॉक्टर डाकखाना बेदई, थाना सादाबाद, जिला हाथरस, एपिक कार्ड संख्या ये शपथपूर्ण प्रमाणित करता हूँ कि मेरे विरुद्ध किसी भी थाना क्षेत्र में कोई अपराध पंजीकृत नहीं है, ना ही मुझे किसी अपराध में किसी न्यायालय द्वारा दोषी सिद्ध ठहराया गया है तथा मेरे विरुद्ध किसी भी न्यायालय में कोई भी आपराधिक वाद विवाद विचाराधीन नहीं है। यहाँ पे साइन होंगे उसके, पता और दिनांक होगा। PS05 है, ये इंग्लिश में भरा जाना है। Voter turnout report for polling station as per item five of form number seventeen C. Form number seventeen C आपका होता है मतपत्र लेखा। तो मतपत्र लेखा में से कुछ डिटेल भरा जाएगा। Parliamentary constituency number and name. Parliamentary constituency जहाँ पे संसदीय क्षेत्र लिखा होगा वो पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी है, तो उसमें हमने 16 हाथरस लिख दिया। स्टेट कोड एंड नेम, तो स्टेट कोड हमारा एस ट्वेंटी फोर है, नेम हो गया उत्तर प्रदेश। Assembly segment number and name, जिस विधानसभा में आप चुनाव करा रहे हैं उसका असेंबली सेगमेंट लिखेंगे। 79 सादाबाद है जो हमने वोटर लिस्ट में देखा है। Polling station number and name 264 P S Bedai room number zero one, इस टाइप से होगा।
पोलिंग स्टेशन नंबर, मतदान स्थल। डेट ऑफ पोलिंग, जो भी डेट ऑफ पोलिंग होगी वो भर देंगे। नंबर ऑफ ईवीएम्स यूज्ड, अगर ईवीएम्स एक से ज़्यादा यूज हो रही हैं तो आप एक से ज़्यादा लिखेंगे, वैसे यूजली एक ही यूज होती है। ईवीएम का मतलब है Control Unit, इसमें लिखा भी है control units. Vote turnout, that is ballot papers. Votes to be found in the EVMs as per item 5 of form 17C conduct of election rules 1961। जो आपके ईवीएम में वोट पड़े हैं उनको आपको यहाँ पर लिखना है। अगर कोई बैलेट पेपर से वोट पड़ा है तो उसको नहीं लिखना है आपको। जैसे मेल 350 वोट पड़े, फीमेल के 250 पड़े, अदर्स कोई है नहीं है तो अदर्स 0 0। अगर आपके यहाँ पे अदर्स कोई होगा, तृतीय लिंग होगा, तो यहाँ पे आप उसकी संख्या लिखेंगे, यहाँ पे टोटल लिखेंगे। Number of tendered ballot papers, अगर बैलेट पेपर से टेंडर्ड वोट पड़े हैं आपके यहाँ तो वो लिखेंगे 0 1 मैंने लिखा है, और अगर आपका नहीं पड़ा है तो इस पर डैश या 0 लिख देंगे। For states union territories where use of EPICs is mandatory, तो वहाँ पे आपने जो मतदाता रजिस्टर होगा, मतदाता रजिस्टर में जितने भी एपिक वोटर्स ने दिए हैं उनकी काउंटिंग लिखेंगे यहाँ पे। Number of voters who were identified with the help of electors photo identity cards EPICs, तो यहाँ पे 400 हैं तो यहाँ 400 लिख देंगे। इसके अलावा जितने भी प्रूफ हैं वो सारे यहाँ पे लिखेंगे। तो टोटल 600 थे, उसमें से 400 ने एपिक से वोट डाले हैं और 200 मतदाता ऐसे हैं जिन्होंने दूसरे डॉक्यूमेंट से डाला है। I authenticate the data given above and certify that copies of filled form 17C have been handed over to polling agents after close of poll. तो पोलिंग एजेंट्स को आपको फॉर्म जो आप 17C भरेंगे, जिसे मतपत्र लेखा कहते हैं, मतपत्र लेखा की एक कॉपी आपको पोलिंग एजेंट्स को दे देनी है।
पीठासीन अधिकारी द्वारा निर्वाचन क्षेत्र पर्यवेक्षक रिटर्निंग ऑफिसर को प्रस्तुत किए जाने वाले अतिरिक्त रिपोर्ट से संबंधित प्रपत्र। मतदान केंद्र क्रमांक भर दिया। सीपीएफ की तैनाती है या नहीं है, सीपीएफ मतलब केंद्रीय सुरक्षा बल, तो हाँ या ना लिखना है आपको, हाँ लिख देंगे। माइक्रो ऑब्जर्वर की तैनाती है या नहीं है, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हर एक बूथ पर माइक्रो ऑब्जर्वर हों। अगर माइक्रो ऑब्जर्वर सेंसिटिव बूथ पे होते हैं, दूसरा जहाँ पर ज़्यादा बूथ होते हैं एक ही मतदान केंद्र में तो वहाँ पे होते हैं, तो माइक्रो ऑब्जर्वर की अगर तैनाती है तो हाँ लिखेंगे, नहीं तो नहीं लिखेंगे। वीडियो कैमरा की व्यवस्था, कुल मतदाता, जितने भी आपको कुल मतदाता मिले हैं वो लिखेंगे आप। डाले गए कुल मत, डाले गए कुल मत यहाँ पे आपको वही लिखने हैं जो आपके ईवीएम में पड़े हैं, जो मतपत्र लेखा में भरे हैं आपने, तो डाले गए कुल मत हो जाएँगे, मतों का प्रतिशत निकाल देंगे, डाले गए कुल मत डिवाइडेड बाई कुल मतदाता मल्टीप्लाइड बाई 100।
इसको इससे भाग देंगे और सौ से गुणा करेंगे। कुल उम्मीदवारों की संख्या, जो उम्मीदवार आपके लड़ रहे हैं, जो आपके BU में खुले भी होंगे उनके, और नोटा होगा नीचे तो नोटा को उम्मीदवार नहीं काउंट करेंगे तो वो उम्मीदवार हो जाएंगे आपके। मान लीजिए आठ बटन खुले हैं आपके BU में तो सात उम्मीदवार रहे होंगे उसमें। अभिकर्ताओं द्वारा प्रतिनिधि उम्मीदवारों की संख्या, जितने अभिकर्ता नियुक्त हुए हैं उतने उम्मीदवारों की संख्या वो लिखेंगे आप। चार अभिकर्ता हुए नियुक्त। मतदाता जिन्होंने EPIC के अलावा अन्य दस्तावेजों द्वारा मतदान किया, एपिक के अलावा जिन्होंने मतदान किया है वो दो सौ हैं, तो यहाँ पे दो सौ लिख देंगे। एपिक से चार सौ ने मतदान किया है। नकली मतदान अभिकर्ताओं के सामने किया गया, मतलब मॉकपोल अभिकर्ताओं के सामने किया गया, तो इसमें हाँ लिखना है आपको। नकली मतदान क्लियर किया गया, तो इसमें हाँ लिखना है। क्या मशीन को उपयुक्त प्रकार से बंद एवं मोहरबंद किया गया है? हाँ। क्या सत्रह सी मत अभिकर्ताओं को उनके दस्तखत लेने के बाद दिया गया, मतलब मतपत्र लेखा उनको दिया गया है, तो हाँ। ऐसे मतदाताओं की संख्या जिन्होंने छः बजे के बाद टोकन प्राप्त करके मतदान किया, उनकी संख्या यहाँ पे लिख देंगे आप। क्या मतदान के समय कोई महत्वपूर्ण घटना हुई है? अगर कोई घटना हुई है तो यहाँ पे आप लिखेंगे, नहीं तो नहीं लिखेंगे। यहाँ पे देखिए ये विजिट सीट है, विधानसभा क्षेत्र का नाम व निर्वाचन क्षेत्र संख्या, पीठासीन अधिकारी का नाम, पदनाम, मतदेय स्थल की संख्या व नाम लिखेंगे, मतदान का दिनांक लिखेंगे। यहाँ पर निरीक्षण अधिकारी का नाम व पदनाम वो स्वयं ही भरेंगे, निरीक्षण का समय भर देंगे। संक्षिप्त विवरण जो आपके यहाँ पे विजिट कर रहे हैं उनका आप डिटेल यहाँ पे भरवाते रहिए, आप भी साइन कर दीजिए यहाँ पे, और सबसे एंड में आपके यहाँ साइन हो जाएंगे। अभी देखते हैं तीसरा, abstract statement to be furnished by presiding officer. दो प्रतियों में आरओ को जमा करना है, सील नहीं करना है, खुले लिफाफे में देना है ये। Number and name of the constituency, यहाँ पर आप विधानसभा क्षेत्र का लिख देंगे, नंबर एंड नेम, जैसे मैंने सेवेंटी नाइन सादाबाद लिखा है। Number and name of polling station, यहाँ पर मतदान स्थल का नाम लिखना है आपको और उसका नंबर लिखना है, जैसे two sixty four P S Vedai room number one लिखा है मैंने। Total number of electors assign to polling station, जो आपके चिन्हित प्रति है जिसमें टोटल नंबर्स लिखे हुए हैं मतदाता के, वो लिखने हैं आपको। जितने आपने वोट डलवाए हैं उसमें जो वोट पड़े हैं वो लिखने हैं, यहाँ पे सिक्स हंड्रेड वोट पड़े हैं। Number of electors who produced EPIC, चार सौ ने एपिक दिया है। Number of electors who produce photo voter slip, जो देखिए फोटो वोटर स्लिप वो लेके आते हैं जो बीएलओ ने दी होगी। अगर बीएलओ ने नहीं भी दी है तो भी उसका वोट पड़ जाता है, अगर उसको नंबर पता होता है, ऑनलाइन वो देख के बताता है। तो ऐसे हमारे पास पांच मतदाता हैं जिन्होंने वो स्लिप नहीं लेके आए हैं, तो हमने ये फाइव नाइन्टी फाइव लिखा है। वैसे ज़्यादातर वो लेके आते हैं और बीएलओ बांट देते हैं, ऐसा कमी केस आते हैं, दो चार छः ही मतदाता होते हैं एक बूथ पे, इससे ज़्यादा नहीं मिलते हैं।
इसके बाद में फ़ोटो आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट्स, इसके अलावा जो एपिक के अलावा जो डॉक्यूमेंट्स दिए वो यहाँ पे लिख देंगे हम। सिग्नेचर ऑफ प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स हो जाएंगे और signature of polling agents, polling agents के साइन यहाँ पे करवा लेंगे। कोई ऐसा मतदाता आता है जिसका सूची एएसडी में नाम है, एएसडी एब्सेंट, एस शिफ्टेड और डी फॉर डिलीटेड, वहाँ पे लिखा हुआ है डिलीटेड, लेकिन ये गलती से हो गया है और वो आपके पास में आता है और आपके पास में पर्याप्त प्रूफ वो प्रस्तुत करता है और आप उससे संतुष्ट हो जाते हैं, तो आपको ये घोषणा पत्र भरना है और आपको उसका वोट डलवाना है। मतदाता का घोषणा पत्र जिनका नाम अनुपस्थित, स्थानांतरित, मृत सूची में है, मैं सत्यनिष्ठापूर्वक घोषणा करती हूँ कि मैं वही व्यक्ति हूँ जिसका नाम शीला देवी वाइफ ऑफ रणवीर सिंह विधानसभा क्षेत्र 79 सादाबाद के मौजूद तैयार संशोधित मतदाता सूची जनवरी माह की अर्य कार्यतिथि 2022 के भाग क्रमांक संख्या, भाग और क्रमांक संख्या लिख देंगे यहाँ पे। मैं दर्ज है, मुझे ज्ञात है कि निर्वाचन के दौरान प्रतिरूपण आईपीसी की धारा इसके तहत अपराध है, उसके साइन हो जाएंगे या अंगूठा निशानी लग जाएगी और मतदाता का नाम, पीठासीन अधिकारी के हस्ताक्षर हो जाएंगे, दिनांक लग जाएगा। अब देखिए पोलिंग एजेंट को जारी किए जाने वाले पास, अगर पास आपने जारी किए हैं तो उसका यहाँ पे ब्यौरा भर देंगे। उनचास ओ मतदाता द्वारा किसी भी उम्मीदवार को मत नहीं देने का निश्चय करना। अगर उन्होंने किसी भी उम्मीदवार को मत देने का निश्चय नहीं किया तो इसके लिए कोई निर्धारित प्रारूप नहीं है, फॉर्म नहीं है, आप बस संख्या भर देंगे कि कितने लोग ऐसे हैं जिन्होंने मत न देने का निश्चय किया है, उसका विवरण करेंगे कितने पुरुष और कितने महिला हैं। पीठासीन अधिकारी द्वारा मतदान के पश्चात सेक्टर मजिस्ट्रेट को दी जाने वाली सूचना। कुल मतदाताओं की सूची आपकी 759 है, ईवीएम में कुल पड़े मतों की सूची 603। देखिए मैंने ये दो चीज़ें लिखी हुई हैं, ईवीएम में कुल पड़े मतों की सूची, ईवीएम में कुल पड़े मतों की संख्या 603 है और सत्रह का में दर्ज कुल मतदाताओं की संख्या 603 है। तो यहाँ पे मतदान से इनकार करने वाले मतदाताओं की संख्या क्या होगी, जीरो, यहाँ पे जीरो होगी। और अगर ऐसे तीन मतदाता हैं जिन्होंने वोट डालने से मना कर दिया है तो ईवीएम में कुल पड़े मतों की संख्या 600 होगी और जबकि 17 ए में दर्ज कुल मतदाताओं की संख्या 603 होगी। ये हमने पहले भी डिस्कस किया है। ईवीएम के अनुसार मतदान में कुल पुरुष मतदाताओं की संख्या, कुल महिला मतदाताओं की संख्या, सत्रह खा के अनुसार tender vote कितने पड़े हैं वो लिख दिए। प्रारूप चौदह के अनुसार चैलेंज मतों की कितनी संख्या है वो लिख दिए। एएसडी लिस्ट से मतदान करने वाले मतदाताओं की संख्या कितनी है वो लिख दी यहाँ पे। एपिक के द्वारा कितनों ने डाला और विदाउट एपिक कोई दूसरे प्रूफ के थ्रू किसने डाला है। पोलिंग एजेंट की संख्या जिनकी उपस्थिति में दिखावटी मतदान मॉकपोल किया गया।
उनकी संख्या लिख दी यहाँ पे, पीठासीन अधिकारी का हस्ताक्षर, मतदेय स्थल, विधानसभा का नाम, यहाँ पे अभिप्रमाणित सेक्टर मजिस्ट्रेट का नाम और सेक्टर संख्या। तो इस तरीके से देखिए फॉर्मेट हो गए हैं। अगर कोई छोटा मोटा फॉर्मेट रह गया है तो वो उसको आप इजीली भर सकते हैं। मैंने आपको सारे फॉर्मेट बता दिए हैं। अगर आपको कोई भी कन्फ्यूजन है, किसी भी टाइप का छोटा बड़ा कोई भी सवाल है आप, तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, उसका आपको उत्तर दे दिया जाएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने और पहले वीडियो नहीं देखे हैं तो उनका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से वीडियो देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, हमारी मेहनत पसंद आ रही है, तो चैनल को लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.